सफ़र। तो ये देखो प्यारे बच्चों, एक अच्छा सा सवाल है, इसको हम लोग करते हैं। बेसिकली ये एक लाइट रे डेंसरर से रेयरर में जा रही है, डेंसरर टू रेयरर जा रही है, और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो है और रिफ्लेक्टेड है 90 डिग्री पे, मतलब पोलराइजेशन हो रहा है, तो critical एंगल निकालना है, ठीक ना। पहले तो ये समझो, केस फर्स्ट में ये लाइट रे critical एंगल निकालना। critical एंगल कहाँ बनता है भाई? लाइट रे जब ये डेंसरर मीडियम है और ये रेयरर मीडियम है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैं म्यू टू ले लेता हूँ और इसका मैं म्यू वन ले लेता हूँ, और एक लाइट रे अपनी गई है डेंसरर से रेयरर में गई है, बात आ गया समझ में। तो अगर लाइट रे डेंसरर से रेयरर में गई है तो इसमें critical एंगल बना बना होगा। तो ये critical एंगल यहाँ पे ऐसे लाइट रे आई होगी और इंटरफेस से पास हो गई होगी, ऐसे गई होगी। तो अगर ये लाइट रे ऐसे आई ऐसे, तो ये एंगल जो है वो थीटा सी critical एंगल अपना बना हुआ। This is the point P. तो पॉइंट पी पे अगर स्नेल्स लॉ लगा दोगे तो स्नेल्स लॉ क्या कहता है कि म्यू साइन थीटा का प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है दो मीडियम के लिए। तो इसमें एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन 90 डिग्री है, ठीक है। तो यहाँ से mu one mu mu one multiplied by sine 90 must be equal to mu two multiplied by sine theta C. तो यहाँ से साइन थीटा सी जो critical एंगल आ जाएगा वो आ जाएगा mu one mu one upon mu two. इसका मतलब ये हुआ थीटा सी आ जाएगा sine inverse sine inverse mu one upon mu two के बराबर आ जाएगा। तो sine inverse mu one upon mu two के बराबर आ जाएगा यहाँ से। तो बी ऑप्शन सही है या तो ए सही है, ये कभी सही नहीं हो सकता, बात समझ में। अब हमें म्यू वन, हाँ म्यू वन म्यू टू की वैल्यू निकालना है। तो म्यू वन म्यू टू की वैल्यू निकालने के लिए जो पोलराइजेशन जैसा ये कह रहा है उसका यूज कर लेते हैं। ये इंटरफेस है और ये अपनी नॉर्मल है। तो एक लाइट रे जो आई, ठीक है, मैं दूसरा कलर ले लेता हूँ। एक लाइट रे अपनी आई थी, यहाँ से जो आई थी उसका पोलराइजेशन प्लेन पोलराइज लाइट इधर चली गई, ठीक है, और ये जो लाइट है वो इधर गई, पार्शियली रिफ्रैक्टेड है, पार्शियली पोलराइज होती है। ये एंगल आई है और ये एंगल आर है और ये एंगल आर डैश है और ये पॉइंट क्यू है, मान लेता हूँ, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे दिख रहा है कि ये एंगल जब पोलराइजेशन होता है तो ये एंगल 90 होता है, तो R R plus R dash का जो सम है वो 90 के इक्वल है, और आर और आर और आई आपस में इक्वल है। तो अगर आर और आई आपस में इक्वल है तो इसका मतलब ये हुआ कि आई प्लस आर डैश का सम 90 के इक्वल है, मतलब आर डैश की वैल्यू आ जाएगी 90 माइनस आई के इक्वल आ जाएगा। ये बात समझ में आ गया। तो अब पॉइंट क्यू पे स्नेल्स लगा दो, इसको लिए थे तो म्यू टू, इसको लिए थे म्यू वन, तो यहाँ से mu two multiplied by sine I must be equal to mu one multiplied by sine R dash, ठीक है। तो यहाँ से म्यू टू और साइन आई की जो वैल्यू आ जाएगी म्यू वन, और यहाँ से साइन आर डैश की जो वैल्यू आएगी 90 माइनस आई के इक्वल आए, तो यहाँ से म्यू वन मल्टीप्लाइड बाई यहाँ से कॉस आई के इक्वल आ गया। तो ये वाली जो चीज़ है यहाँ से टेन आई की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी mu one upon mu two. अब जो टेन आई है mu one upon mu two उसको तुम फर्स्ट इक्वेशन में रख दो, तो critical angle यहाँ से जो दिखेगा वो क्रिटिकल एंगल साइन इनवर्स यहाँ से mu one upon mu two था, तो जो ये जो है साइन इनवर्स यहाँ से और टेन आई के इक्वल आ जाएगा। This is the final solution, मतलब ए ऑप्शन अपना सही हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ से जो ए ऑप्शन क्लियर है। Thank you, I hope कि आपको मज़ा आ गया होगा।